शादी के दो साल बाद आखिरकार गोहर खान ने वो खुशकबरी देही दी जिसका उनके फैंस बेसबरी से इंतजार कर रहे थे 49 साल की उमर में गोहर खान प्रेगनेट हो गई है और इस बात का एलान उन्होंने खुद किया है गोहर खान को लोगोंने हर अंदाज में देखा है कभी आइटम डांस करते ग्लैमर का जलबा भिखेरते तो कभी बिग बॉस में अपने हक के लिए लड़ते लेकन अब गोहर एक नया ही रूप लेने जा रही है जो इस दुनिया का सबसे बड़ा रोल है गोहर एक बच्चे को जन देने वाली है इस खुशकबरी का एनाउंसमेंट करते हुए गोहर ने अपने सोशल मीडिय अकाउंट से एक एनिमेटेट वीडियो शेर किया है इसके कैप्चन में उन्होंने लिखा है विसमिल्लाहे ही रहमान नीर रहेम आप सब की दुआओं और प्यार की जरुवत है माशाला गोहर के पोस्ट की के इस वीडियो का एनिमेशन बड़ा ही शांदार है कार्टून वेरियेशन के लिए गोहर अपने पती जैद के साथ बाइक पर बैठी हुई है इस बीच लिखा हुआ आता है एक से बने दो जब जैद से मिली गोहर इसके बाद बाइक में एक कैरियर जुड़ जाता है जिसमें टेड़ी और कुछ खिलोने होते हैं टेक्स्ट में लिखा आता है और अब ये एडवेंचर कंटीन्यू हो रहा है और हम जल्दी तीन बनने वाले हैं गोहर और जैद वन प्लस इस सफर में हमें आप सब की दुआओं की सक्थ जरूरत है गोहर खान ने अपने से उम्र में 12 साल छोटे जैद दरवार से साल 2020 में शादी राचाई थी दोनों के उम्र में इतना बड़ा फासला होनी की वज़े से खुब सावाल उठे दे लेकिन गोहर का इन बातों पर कोई फरक नहीं बड़ा और आज उन्होंने अपनी एक नई जिन्दगी में कदम रख दिया है फिलार हमारे तरब से गोहर को बहुत बहुत शुब काम नहीं